सो, इस बार जो हमारे पास क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर फोर का थर्ड पार्ट है। तो चलिए देखते हैं इसको हमें कैसे factorise करना है। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है इसमें हमसे बोला गया है factorise six x square plus five x minus six. तो यहाँ पर क्या है कि देखो ए की वैल्यू सिक्स है, बी की वैल्यू फाइव है और सी की वैल्यू माइनस सिक्स है। तो जो प्रोडक्ट ऑफ ए सी आएगा वो कितना आएगा? प्रोडक्ट ऑफ ए सी आएगा थर्टी सिक्स। कैसे? आप डायरेक्ट ऐसे मल्टीप्लाई कर लो, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। अब अगर हम थर्टी सिक्स का फैक्टराइजेशन करेंगे तो देखो एक तो टू एटीन जा थर्टी सिक्स, एक तो आ जाएगा ट्वेल्व, थ्री ट्वेल्व जा थर्टी सिक्स, एक तो आ जाएगा फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। ठीक है, तो ये चार फैक्टर यहाँ पर बनेंगे, एक और भी बनेगा थर्टी सिक्स वन जा थर्टी सिक्स। लेकिन यहाँ पर अब देखो थर्टी सिक्स के जो बी वन और बी टू बनेंगे वो चार बनेंगे, टू का टू और एटीन, थ्री और ट्वेल्व, फोर और नाइन, थर्टी सिक्स और वन। लेकिन हमें ये देखना है कि जो सम है या जो डिफरेंस है वो फाइव के इक्वल आए, किसका आएगा? सम और डिफरेंस का मतलब होता है कि ये जो दोनों नंबर हैं टू और एटीन, ये दोनों फैक्टर हैं, तो इनको हम ऐड कर दें तो या तो फाइव आ जाए या तो हम इनको सब्ट्रैक्ट कर दें तो फाइव आ जाए। जिसका फाइव आएगा हम उसको ले लेंगे। तो अगर आप पहले वाले का देखो और एडिशन करो, टू प्लस एटीन तो ट्वेंटी हो जाएगा, नहीं लेंगे। एटीन माइनस टू करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, नहीं लेंगे, क्यों? फाइव के इक्वल नहीं आ रहा है। अब यहाँ पर देखो थ्री और ट्वेल्व है, तो अगर एडिशन करेंगे तो ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन हो जाएगा और सब्ट्रैक्शन करेंगे ट्वेल्व माइनस थ्री तो नाइन आ जाएगा, इसको नहीं लेंगे। ठीक, अब देखो ये जो थर्टी सिक्स माइनस वन है, थर्टी सिक्स और वन है, अगर थर्टी सिक्स में वन प्लस करेंगे तो थर्टी सेवन होगा और थर्टी सिक्स में वन माइनस करेंगे तो थर्टी फाइव होगा, इसको भी नहीं लेंगे। इसको देखते हैं, अगर नाइन प्लस फोर करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, नहीं लेंगे। लेकिन अगर नाइन माइनस फोर करेंगे तो फाइव आ जाएगा, उसको ले लेंगे। क्या चीज? Nine minus four is equal to five. इस प्रकार से करेंगे कि ये इस बी के इक्वल आ जाए, किसके इक्वल आ जाए? इस बी के, फाइव के। तो नाइन माइनस फोर करोगे तो फाइव आ जाएगा, तो मतलब ये हो जाएगा बी वन और ये हो जाएगा बी टू। एक कंडीशन तो फॉलो कर रहा है, दूसरी कंडीशन होती है कि इनको मल्टीप्लाई करके देख लें। तो देखो नाइन फोर जा कितना होता है? थर्टी सिक्स, मल्टीप्लाई करने पे भी आ रहा है, देखो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो ये दोनों ही कंडीशन को फॉलो कर रहा है। तो ये जो नाइन और फोर हैं ये हमारे यहाँ पर बी वन और बी टू की वैल्यू हो जाएंगे, इनको हम फाइव के प्लेस पे रख देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सोल्यूशन यहाँ पर देखो six x square plus five x minus six, कोई भी चेंज होगा नहीं, चेंज सिर्फ फाइव के प्लेस पे होगा, तो बाकी चीजें ऐसे राइट कर देंगे। Six x square plus five के प्लेस पे ऐसे ब्रैकेट लगा देंगे, एक्स माइनस सिक्स, क्या रखेंगे वहां पर, ये वाला नाइन माइनस फोर, ठीक है। अब देखते हैं इसको सॉल्व करेंगे तो six x square plus nine into x nine x minus four into x four x minus six. अब आपको करना क्या है, देखो यहाँ से एक पेयर दो नम, दो टर्म का और यहाँ से एक पेयर दो टर्म का। अब देखो यहाँ पे और का सिंबल आर लिखा जाता है, ठीक है, इज इक्वल टू नहीं लिखा जाता है। तो यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर नाइन है, क्या ये कॉमन हो सकता है? हाँ, टू कॉमन होगा, नहीं टू नहीं होगा, थ्री होगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो थ्री कॉमन होगा। एक्स यहाँ पर भी है, एक्स यहाँ पर भी है, तो एक्स भी कॉमन होगा। तो थ्री टू जा सिक्स, एक्स बच जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और यहाँ पे प्लस साइन आएगा। अब हम या इधर आएंगे थोड़ा सा, तो देखेंगे यहां से क्या कॉमन हो सकता है। देखो मैंने आपको बताया है कि जब भी तीसरे टर्म में माइनस साइन हो तो माइनस डेफिनेटली कॉमन होगा। माइनस जो साइन है वो डेफिनेटली कॉमन होगा। कब होगा? जब तीसरे टर्म का साइन माइनस हो। अब यहां से टू कॉमन ले सकते हैं क्योंकि टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो टू कॉमन ले लेते हैं। यक्स यहां पर है, यहां पर नहीं है, इसलिए यक्स कॉमन नहीं होगा। सो टू टू जा फोर यक्स हो जाएगा और साइन हमने माइनस का कॉमन ले लिया तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स। अब आप देखोगे कि ये two x plus three, two x plus three same same है, तो इसको आप कॉमन कर लो, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, थ्री एक्स माइनस टू। तो ये हमारे फैक्टर होंगे, ये हमारा फर्स्ट फैक्टर है और ये हमारा सेकंड फैक्टर है। तो यहाँ पर ये हमारा आंसर हुआ। आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो लिख सकते हो, ये रफ वर्क है। तो ये हमारा आंसर हुआ इस क्वेश्चन का। ये एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर 4 का थर्ड पार्ट है। क्वेश्चन नंबर 4 का फोर्थ पार्ट आपको अगले वीडियोस में मिलेगा। इस वीडियो के लिंक के में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं।